दोस्तों बोलिवूड एक्टर धर्मेंद के घर इस समय बहुत सारी खुसिया मनाई जा रही है लेजेंडरी एक्टर धर्मेंदर इस समय अपने पोते की साधी को खूब इंजवाए कर रही है सनी देओल को भी इस समय बेटे करन देओल की साधी की धेर सारी सुपकामनाई मिल रही है और साथ ही करन देओल और दिरिसा अचारिय दोनों को काफी प्यार भी मिल रहा है और साथ ही मिल रही है बहुत सारे गिफ्ट्स तो दोस्तो आज की स्टार्स लाइफ स्टोरी की इस वीडियो में हम बात करेगे करंदेवल और दिसा अचार्य को उनकी वेडिम में मिलने वाले 10 expensive gifts के बारे में तो अगर आप करंदेवल और दिसा अचार्य को मिले gifts के बारे में जानना चाते है तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा चलिए वीडियो को सुरू करते है नमबर एक धरमेंद्र दोस्तो इन्होंने अपने पोते करंदेवल को साधी के समोके पर दुबई में एक विला गिफ्ट किया है जिसका प्राइज 30 क्रोड उपे बताया जा रहा है नमबर दो सनी देवल दोस्तो सनी देवल अपने बेटे करंदेवल की साधी के इस मोके पर बहुत खुस नजरा रहे थे और इन्होंने इस मोके पर अपने बेटे और बहु को डाइमंड दिंक्स गिफ्ट में की है जिसका प्राइज है 3 क्रोड उपे नमबर तीन सल्मान खान सल्मान खान ने भी सनी देवल के बेटे को बहुती एक्सपेंसिव गिफ्ट बेजा है दोस्तो इन्होंने मनीस मोरोतरा के ड्रेसिज गिफ्ट में दिये है जिसकी कीमत है 6 लाग रुपे नमबर चार बोबी देवल दोस्तो बोबी देवल अपने नेफ्यू से काफी क्लोज है और उनकी साधी को लेकर काफी एक्साइटिड भी नजर आ रहे है बोबी देवल ने अपने नेफ्यू को मुंबई में एक आलिसान अपार्टमेंट गिफ्ट किया है जिसका प्राइज है दस क्लोड रुपे नमबर पांच हेमा मालनी दोस्तो हेमा मालनी ने अपने स्टैप ग्रेंट्सन की साधी को तो अटेंड नहीं किया लेकिन उन्होंने सनी देवल को काफी बैस्ट विशिज दी और इस कपल को एक पेंटिंग गिफ्ट में भीजवाई है जिसका प्राइ की चैन गिफ्ट में दी है जिसका प्राइज है दो लाक रुपे नमबर साथ अमिता बच्चन दोस्तों जैसे कि आप सब जानते ही है अमिता बच्चन और धर्मेंद्र ने एक साथ कई सूपर हीट मुवीज में काम किया है इसलिए दोनों काफी अच्छे दोस्त भी है अमि साथी में इनकर गिफ्ट भी दिया है जोकी है ओडी कार और जिसका प्राइज है दो परो रुपे नमबर नाइन प्रीती जिन्ठा प्रीती जिन्ठा और स्नी देवल दोनों कई सूपर हीट मुवीज में एक साथ काम कर चुके है प्रीती जिन्ठा ने करंदेवलं को काम कर चुके है और दोनों एक दूसरे के काफी करीब भी है और जल्दी गदर टू भी रिलीज होने वाली है काम में बीजी होने के कारण अमिसा पटेल साधी तो अटेंड नहीं कर सकी लेकिन उन्होंने इस कपल को बेस्ट विशिस दी और साथी दिसा अचारिय को एक डाइम सबसे अच्छा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करें बिना मत जाईएगा तो दोस्तों मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जैहिल वंदे मातरम